हाई, स्लाम लगूम, गुड आप्टरनून, नमस्कार, सस्यकार, मत्रा की नगरी रादे, रादे, आठ महीने, आठ महीने का टार्चर, सबसे पहले आप सब लोगों का 138 करोण भारतियों का, अपने देश बास्यों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, धन्यवाद अदा करना चाहूंगा, जिन्होंने मेरे लिए शोशल मीडिया पर हो, चाहे दौाएं मागी हो, चाहे प्रातना की हो, चाहे मंदिल गए हो, गुरद्वारा गए हो, मस्जिदों में, चर्च में, हर जहाद जहां से इतनी दौाएं मेरे लिए होई हैं, मैं सूझ भी नहीं सकता था कि लोग मुझे इतना चाहते हैं, आप सब का बहुत-बहुत शुक्या वन्ना तो इस बार जेल में इतनी, मतलब पांच दिन तक, पांच पांच दिन तक मुझे खाना तक नहीं दिया गया, इतना टॉर्चर किया गया, मेंटली भी और फिजिकली भी, कि क्या बताऊं, आपको अगर कहा जाए खुद को पोशर का सिकार हो गया हूँ, पैर दिखो गए कभी, अभी दिखाता हूँ, तो ऐसा लगएगा, कि मतलब लकड़ी हो गया है, पर निकल आया बाहर, और जुडिश्री का बहुत शुक्या गजार हूँ, जुडिश्री ने बहुत अच्छा डिसिजन दिया है, वो मेरा ओडर ले आना, जुडिश्री ने बहुत अच्छा डिसिजन दिया है, और उनने साफ साफ कहा है, कि दौक्टर कफील ने जो अलिगण में भाशर दिया था, वो कोई भड़काव भाशर नहीं था, वो देश की यूनिटी के लिए, अखणनेता के लिए, एक जुटता क अलिए था, और उनने साफ साफ कहा है, डौक्टर कफील ने हेल्थ पर बात कि है, इंप्लाइमेंट पर बात कि है, एजुकेशन पर बात कि है, रोटी, कपड़ा, मकान पर बात कि है, हाँ जरूर है, N-T-C-A के खिलाब बुला है, N-R-C किलाब बुला है, पर ये भी कहा है कि जो भी प्रोटेस्ट हो गान्दी जी के आहिंसा के स'dभावना के साथ होना चाहिए कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए सबसे भाई मिलकर भाईचारे के साथ मिलकर सबको साथ हाना चाहिए फिर भी उसके बाद जिस तरह से मुझे टॉर्चर किया गया मुंबई एरपोर्ट से पकड़ किया तालीज घंटे तक इंट्रोगेट किया गया स्टीएफ की टीम ने ऐसे इसे सवाल पुछे अरे आपने तो कोई पाउडर बना लिया है जिससे करोडों इंडियन मर जाएंगे मैंने गां भाईया मैं डॉक्टर हूँ बच्चों का मैं कहां से पाउडर मना लूँगा करोणा की बात कर रहे हैं तो आप चाइना से पूछे आप सरकार गिरा रहना चाहते हैं हमारे पास फोन रिकॉर्ड हम निकल लाई यह सुना दीजे एक भी सबूत आपके पास हो तो मैं कोई पॉलिटिशन तो हूँ नहीं आप जपान गए थे मैंने गां हां पाकिस्तान क्यों नहीं बोल दिया अरे जपान कैसे इंडिया से बाहर कैसे जा सकता हूँ जब पासपोर्ट मेरा जुडिशिरी के पास जमा है तो एक तरह से बहुत चौर्चर किया फिर जेल में रहके जेल में ऐसी जहां रखा जहां पे 150 कैदी थे वो नौ महीने का बियाडी आक्सियन ट्रेजिडी के बाद जो नौ महीने का दर्द था उसको उससे जादा उससे कई गुना हजारों गुना जादा पतली पानी की तरह दाल कच्ची रोटियां वही सुबा शाम खाना है जीना था उमीद थी कि आप लोगों से दुबारा मिल सकूँगा मुखातिब हो सकूँगा आप लोगों से बात कर सकूँगा और आप सब की दुआये काम आई ही आज आपके साथ हूँ फिर से दुबारा हाँ आसिब बाइं तन्वीव आई स्लाम खुम मत्रुआ की नगरी कृष्ण जी की पवित नगरी में रहे के बहुत कुछ सीखा कि किस तरह से भगवान कृष्ण ने कहा है कि कभी भी किसी को धोका नहीं देना अपना दिल साफ रखना यही धर्म होता है और हम लोग रमायड देखते थे नौबए से दस बए तक हर रोज आता था लागडाउन के टाइम भी तो उसमें भी जो उत्तर रमायड में महाश्री वालमीकी जी ने श्री रामचन जी को जब एक बात कही थी जब उन्होंने धनुशुडा उठा लिया श्री लवकुष के खिलाफी तो उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म राज धर्म होता है राज हट नहीं पर यहां तो राजा मेरा बाल हट पे आ गया है बच्चों की जान बचाने की ति बड़ी ससा दोगे भाई क्या बच्चों को जानबचाना इतना बड़ा गुना हो गया था सारी लोग फोन करें फोन नहीं किजिए कोई भाई में बात करनू बहुत दिनों बाद आठ महीने बाद आपसे राकेश शुदी साथ शुक्रिया वैबाब ओटक ठैंक यू यार ठैंक यू इस्वान खान साथ सुन्वाल इसलाम आई लव यू टू महीं कहरा था कि महाई श्री वाल मगी जी नेरा श्री राम चंची वागल मत करो लकान यू फिर आठ महीने इतना टॉचर कराना जेल में बार बार स्रिफ यह ऑगा जा रहा था कि तुम उन 70 बच्चों की बात नहीं करोगे जो 70 बच्चे आक्षिन की कमी से मर गए हैं उनकी कभी बात नहीं करोगे उनको भूल जाओ कैसे भूल जाओ अपने सामने मरते हुए उनको दिखा है कुरोना के टाइम जब इस भारत में इंडिया में कुरोना ने इंट्री नहीं की थी 27 जनवरी को मैंने वीडियो डाला था कुरोना पे लेके और उस वक मैंने साफ साफ कहा बताया था क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे इस से बचना है और 30 जनवरी को पहला केस इंडिया में आया मैंने मानिनी है पधान मंत्री नरेंद मोदी जी को 19 मार्च को ही एक लेटर जेल से सुप्रिटेंडन जी के दारा बिजवाया और उसमें साफ कहा कि हम कम्निटी ट्रांस्विशन से बस नहीं सकते हमारा भारत देश ऐसा है क्योंकि मैंने पूरा भारत घुमा है कितनी गरीबी है एक घर में चार चार लोग कैसे रहते हैं एक पूरी जुगी जो बड़ी बस्ती होती है हजारों लोग उसी में रहते हैं जैदू भाई जी तो उसमें रहते हैं वो कैसे रहते हैं वो कैसे दूरी दोगज की दूरी रहो कह देना आसान होता है पर वो इतना आसान नहीं है गरीबों के लिए कितने माइगरेंट बिचारे चलते चलते गए ट्रेनों में दब गए, गरीबी कितनी है, आज क्या हालत हो गई है हमारे देश की, कुरोना वाइरस इस तरह से फैल चुका है, कि हम दुना के दूसरे नंबर पे पहुचने वाले हैं, ब्रजील को भी छोड़ देंगे, च्री ननेंग मोजी कितनी के दोस्ट ट्रम्प सहब और ये इंडिया फस्ट और सेकेंड नंबर पे रह गया है, 48 लाख कुरोना वाइरस से केस हो चुकी हैं, बहुत कुछ करना चाहता था इस कुरोना वाइरस के लिए, आठ महिने में शायद बहुत कुछ कर सकता था, पर करने नहीं दिया गया, जेल में जान बूच के मुझे इस तरह से रखा गया, की मतलब समझ लिए कि ट्वालेट करने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी, नहाने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी, गर्मी एतनी हो जाती थी कि कपड़ा पहन के पूरा नहा के पूरा बिस्तर बिचा के बिस्तर को भी भिगा देता था, तब जाके लेटता था, और वो डेड़र सो लोग, पांसो चौतिस लोगों की रहने की जंगा है वो, लेकिन सोला सो कैदी थे, अब बताईए वहाँ पे कैसे सोशल लिस्टेंसिंग हो जाएगी, वो एक खौफ था, लोगों की सांसेंस, लोगों की बद्बुआ, लोगों की, मतलब पिशाप के महे अरे एक ट्वालेट होता था, एक सो पचास लोगों के बीच एक ट्वालेट, किस तरह से जिंदगी गुजरी है, और एक बात बता दूँ, सिर्व मैंने ही सफर वक्ते आऊँ, पूरी फैमली को हरास किया है, पूरी फैमली को जिस तरह से परताईट किया गया है, उसका नहीं है, गोपाल दिछी थी, शेखर जी मैं हायस कर रहा हूँ, अपने सहत आप तो कुछ बनाऊंगा, वहाँ तो पतली दाल से जिंदगी बस चलानी थी, तो मेरी बच्ची, मेरा बच्चा जो 11 महीने का था, चल नहीं पाता था, तो उसे छोड़ गया था, आज चलता है, दौरता है, बोलता है, पिछली बार भी जब BID में 70 बच्चे मरे थे, और उस वक भी बिना बाद के जूट केस में फसा के, जेल भेज दिया गया, और जब 9 महीने बाद हाई कोड ने कहा गया, रे, डॉक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी, इंक्वाइरी रिपोर्ट में को छोड़ के गया था, तब भी वो 11 महीने के थी, चल नहीं पा रही थी, और वो बड़ी हो गई थी, आज मेरे दोनों ही बच्चे, मेरे ही दोनों बच्चे, मैं, मैं खुद अपना बाप होके, मैंने दोनों बच्चे मुझे बाप, पापन का मतलम नहीं समझते हैं, अब तब जाके ये जीत हुई है, और जुडिश्री ने इतना अच्छा अडर किया है, एक बात और करा दूँ, STF का शुक्र उगजार हूँ, कि उन्होंने मुंबई से मत्हुरा लाते वक्त, मेरा इंकाउंटर नहीं कर दिया, विकास दूबे की तरह, वन्ना तो शायद वो मु बहराल, आडर आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा, इतना अच्छा अडर, गुमिन माथूर साब ने में किया है, सुप्रीम कोर्ट का भी दन्यवाद करूंगा वरना तो, हाई कोर्ट में, डेट पे डेट, डेट पे डेट, डेट पे डेट, हर चौदा निन पे, कैसे एक एक दिन कटेगा, एक घटे कटेगा, ये सोचता था, कैसे वो टाइम आएगा, जब वो मैं बहान निक इसलिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट मेरी माँ, 65 साल की बोड़ी माँ सुप्रीम कोर्ट गई, और मैं सुप्रीम कोर्ट का सुपुर्गुजार हूँ, जो उसने कहा कि 15 दिन में फैसला सुना हूँ, और मैं Chief Justice, Goind Mathur जी का हाथ जोड़ के सुपुर्गुजार हूँ, जो इनो अर्मोस डॉक्टर, और फिर भी उन बच्चों को बचाने के लिए जीजान लगा दी, और उसके बावजूद उनको जेल भेज़ दिया गया, और ये ये नहीं, इसके अलावा नहीं, मेरे यानि की, मुझे ही नहीं, पूरी फैमली को सरकार ने बुरी तरह से तोड़ना चाहिए, मेरे भाई पे गोली मारी गई थी, आपको याद होगा, शायद वहाँ पे जहाँ पे चीपिनिस्टर खुद मौजूर रहते हैं, वांसों मितर दूरी को, आज तीन साल होने जा रहे हैं उस बात को, एक भी कोई दिरिफ्ताई नहीं है, और कोई चार्ज नहीं हुआ है, बाहराल आते हैं एम एम यू के, जो लोग कहते हैं कि भाशर मैंने गलत दिया था, उसके बारे में, कहते हैं कि मैंने भड़का हुआशर दिया था कहते हैं कि मैंने दो धर्मों के बीच दो रिलीजन के बीच एन्मिटी हेट्रेड वाइलेंस खैलानी कोशिश की पूरी स्पीच लिखिये उन्होंने ऐसा कोई बात नहीं की थी जो कि किसी भी धर्म के बीश में नफरक फैलाए मैंने बात की थी देश के अख़णिंदा की, यूनिटी की, सद्भावना की मैंने बात की थी एजुकेशन की, हेल्ट की, इंप्लाइमेंट की, एकनॉमी की, रोड की, हाॉसिंग की मैंने बात की थी उन सत्तर बच्चों की जो बियाडी मर गये हैं, मैंने बात की थी उन आठ लाग बच्चों की जो इंडिया में मर गये थे उस साल मैंने बात की थी कि हमारे 50% बच्चे कैसे कुपोशल का शिकार है मैंने बात की थी कि इंडिया कैसे AIDS और HIV का हैप बनता जा रहा है मैंने बात की थी कि 72% of population हमारी अभी भी health structure महाँ पे है ही नहीं मिलता है और मर जाता है तो बचारे कंधे पर लाद के लेके चले जाते हैं उसके लिए लड़ा था कैम किया पूरा इंडिया घूमा एक सो तीन कैम किये पचास हजार बच्चों को देखे उसमें दवाईयां दिया केले नहीं गिया बहुत से डॉक्टर बहुत से लोग में साथ सामिल थे बहुत लोगों ने साथ दिया पर हुआ गया उसको भी दवा दिया गया इस कुरोना टाइम के मैं जब रियली मन काम कर सकता था शायद कोई नई दवा खोश सकता था करोना के खिलाफ सायद कोई नई वैक्सीन खोश सकता था तीका खोश सकता था उस वक्ट जेल में डाला बहरा आ गया हूँ कोशिश करूंगा और फिर से मुखमंत्री योग्या दितनाज जी से निवेदन करूंगा कि मुझे नौकरी पर वापस ले लें तीन साल से सस्पेंट किये हुए हैं कैसे जिन्दगी चल नहीं है कैसे फाइनिशल कंडिशन है आपको बता नहीं सकता सुप्रीम कोटा हाई कोट की फीस कैसे भरी गई है बता नहीं सकता पर लड़ा कहते हैं ना इस जुल्म की दौर में जुबा कौन कहते हैं ना कि इस जुल्म के दौर में जुबा खोले है कौन अगर हम भी चुप रहेंगे तो बोले है कौन तो बोलना ज़रूरी है किसी ना किसी को पुर्बानी देनी होगी है तो शायद उपर वाले में मुझे चुना है बहराल बाहर आ गया हूँ कोशिश करूँगा कि सबसे पहले बिहार आसाम केरल करनाटका कमिलनाडू जहां पर बार आई हुई है बार बार से तो बहुत बड़ा नुकसान होता है घर डूप जाते हैं घर तूट जाते हैं लोग भिखर जाते हैं लेकिस सबसे नुकसान तब होता है जब बार का पानी चला जाता है पिछली बार हम लोग आ सम और बिहार ने हम लोग बहुत काम किया था और इस बार भी काम करना चायोगा क्योंकि कई 고 क्योंकि op पानी के बालेsilीं नेकाम करना चाहूँगा कुरोना वार्णा ये वारियर की तरह काम करना चाहूंगा कोशिश करूँगा अगर योगी जी की किर्पा होगी नोकरी अगर वापस मिल गई तो किसी हास्पिजल से अटाइच होके रिसाइच करूँ और कोशिश करूँ कि कोई नई दवा जाद हो पाए जिससे हमारा देश कि और किसी ही मौत ना हो बढ़ता जा रहा हर रोज हलाल लोग मर रहें एक का भी मरना बहुत हतनाग बात इसके घर में परिवार में एक मौत होती है वही हो जानता है एक भी मौत होती है और यहां तो सब 65,000 लोग मर चुके हैं उस पर काम करना चाहूंगा और अगर वैक्स कि सर्च हो जाए मैं खुद की का लगवालूंगा अपने आपको वालेंटियर करूंगा मैं यह मेरी नई योजना है अभी कुछ दिन अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं अभी तक मिल नहीं पाया हूं कल भी आप सोच लिजिए कल साड़े 11 बजे दिस्टिक जेल मत इसमें भसा दें जैसे इन्होंने पिछली बार आलीगर में जब मुझे गिरिफकार किया था मुंबई से तो जब मुझे बेज दस फरवरी को मिल गई ती तो चार दिन तक चार दिन तक कोर्ट के आदेश के दो दो बार आदेश के बाओ जो छोड़ा नहीं मुझे इल्लीगली मुझे डिटेन करके रखा और फिर एनसे लगा दी एनसे नियम्दवदव नेशनल सिक्योर्टी आक मैं टर्रिरिस्ट हूं जा दाड़ी बढ़ जाती है जेल में इवाउ में करता हूँ 50,000 जो बच्चे को देखा पूछा कोई कोई कौन गरीब है और अमीर है कौन किस जाती का है कौन किस धर्म का है उसर पे यहाम लाओगे इसाम वो लगाते है जिनका खुद का दिमाग गंदा होता है जो भरा होता है गंदगी से वो दिमाग वो लगा अभी यूपी से अभी यूपी से घर नहीं गया हूँ गोरकपूर नहीं गया हूँ क्योंकि लोग कह रहे हैं कि सवकार अभी किसी ना किसी किसी के इसमें पसानाई की कोशिश कर रही है प्लिक से कुछ कर दें या इन काउंटर कर, दें मरवा दें हो सकता हो आपके बीच में ना रहाबो मौनों हो सकता हो यह हमारी और आपके आखरी मुलाकात हुओ यादो जी जी सही कहा रहा है मिनास गलिया आप थैंक यू शुक्रिया शुक्रिया मोहंचांजिंगे चोजी समर साब थैंक यू तो मैं कह रहा था कि खुरुना वारेस एक ऐसी डिजीज है जो फैलती ही रहेगी मैंने उस वक्त 19 मार्च को ही लिख दिया था कि 30 से 40 लाख लोग उस वक्त मैंने एस्टिमेट किया था कि अफेक्टेड होंगे और अलेडी 30 से 40 लाख लोग अफेक्टेड हो चुके है और अभी ये रुकेगा नह जब तक वैक्सीन नहीं आएगी अभी यूपी बिहार और मदपदेश जैसे लाकों में जहां बहुत पापुलेशन है वहां ये फैलने वाला है और बुरी तरीके से हमें बहुत काम करना पड़ेगा हमें मुझे आप सब की बहुत जरूरत है आप सब का बहुत सहयोग की ज जरूर जाना चाहूंगा एकबार ठाकुर जी की दर्सन करने के लिए बात यहां पे लोग मन की बात करते हैं लेकिन यह नहीं बताते हैं अब आप देख लिए हम लोग तो टीव पे देख रहे हैं पिछले तीन महीने से सुशानतिंसिंग राजपूर को ही सुने जा रहे है भाई फोन नहीं करो फोन करने के वाज़ा से बार बार पाउस हो जा रहा है अच्छान सिंग राजपूर की तीन महीने से लगाता टीव पे बात किये जा रहे हैं लेकिन कोई यह नहीं बात कर रहा है कि हमारा जीडीपी कल परसों जीडीपी शायद रिलीज हुआ है और हमारा जीडीपी जो है भाई फोन नहीं करो मैं कह रहा हूं पर इस वर्श चन साब कोई फोन ना कीजिए प्लीज कुछ बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिला हूँ आप लोगों के चेहरे दिखाई दे रहे हैं मुझे संसुल मलिक साब नूर खान रान खान साब अधित्यराज साब अफ्ताब तो आप सबसे बात करना चाहूंगा फोन ना करें तो मैं कह रहा था कि जो में बातें हैं टीवेड जो होती है वो नहीं हो रही है शायद कुछ टीव एंडी टीवी है या आपका मिरन ना हूँ है टाइमस ना हूँ है या फिर इंडिया टुडे है इस सब पर हो रही होगी पर जो यहाँ पर बातें हो रही हैं वो यह नहीं हो रही है किस तरह से माइगरेंट हमारे करोडों लोग किस तरह से पैदल चले और चलते चलते मर गए उस धूप में कड़ी धू लोगों को नोखू डिया नहीं है लोगों को खाने को नहीं है 500 रुपया आपके एकाउन में डाल दिआ गया यह उपको तीन महिने तक 500 रुपय चलाइए पांच पिल्म किल्म चायों दे दिया गया और आप पूरी 6 ट्वाई ने तक, बात जो है, Real Issue पे हो गी ही नहीं, Education पे हो गी ही नहीं, Implight मेंट पे हो गी ही नहीं, Health पे हो गी ही नहीं, हमारा जो, कोई भी आप को हास्टल देख लीज़े, क्या का हालत हो गई है कोई भी सरकारी hospital में जाना नहीं चाहता है आप ने ध्यान दिया है कोई भी बड़ा मंत्री कोई भी बड़ा अधिकारी कोई बड़ा चीफ मिरिस्टर हो या कोई भी मतलब मैं नाम नहीं लूंगा सब लोग वदानता में जाके के इलाज करा रहे ओविधानता यानि की नर्डा में करोडों रूपे का इलाज करा रहे हैं लें कोई भी सरकारी हास्पीटल में नहीं जाएना चाहता है क्यों? ठ्रूंकल िसा कारी हास्पीटल के हालत 받ेर है वहाँ गरीब जाएगा गरीब मरेगा और गरीब मरता है तो मर जाने तो क्या फरक पड़ता है तो जो लोग यह सुचते हैं कि बार-बार जेल में डालके मारके पीटके तोड़के यहां मारो यहां मारो उल्टल पड़ला आपको डंडे सहे मारो गान लाल कर दो एकदम पूरी तरह से पैर पे मारो करते रहो यह एकदम तोड़ दो इसको तो वो शायद नहीं जानते हैं कि एक बात सिखाई गई थी कि डरना नहीं है मैं जुकूंगा नहीं डरना आता नहीं हमें चाहे जितना भी जरा लो हर बार एक नहीं ताकत से उठेंगे चाहे जितना भी जुका लो कहते हैं ना कि लोग हमें दुश्मने जां कहते हैं अरे हम इस मुल्क की मिटी को भी अपनी मा कहते हैं उसको तुम जो है उस पे एनसे लगा देते हो कोट ने कहा है कि जो कुछ है यह अवैध एनसे लगा है सारा अवैध लगा है देखो कि क्या हालत बनाई है बटी सावाब बोल ले हो तो देखो क्या हालत बना दी है मैं कुपोशर के लिए वो कर रहा था यह तांगे हैं मेरी यह हाथ है खाना जो है लगी का जो मैं खुद को पोशर का बच्चों का इलाज क्या करता था आज खुद को पोशित हो गया घरवानों को किस तरह से परिशान किया गया है वो बता नहीं सकता पर आप लोग जो 138 करोड देशवासी हैं मेरे उन सब का साथ मैं कभी भूलूंगा नहीं खासकर कुछ लोगों का जो लोग भूथ करीब थे इंद्रा जैसिंग मैं मनोज सिंह मनोज पांडे मनीसिंग मनीस सिभान इड्वकेर मनीसिग दिलिफ कुमार साहब नजश्रलि इसलाम साथ ऐसे बहुत से loves salon मिनाक्षि शुक्ला मेन काभवाद श्क्राइम है इफां गाजी हाँ जल्दी बिहार आ रहा हूं और जल्दी हम डॉटर कफील खान मिशन इसमाईल फाउंडेशन के तहट कैम लगाएंगा और इस बार एक बड़ी टीम बनाके एक साथ कई जिनहां पे असम, बिहार, तमिलनाडो, करनाटका, केरल, आंद्रपरदेश, जहां जहां पे मद्परदे जहां जहां पे बाड़ ने, बस्षिम बंगाल, जहां पे तुफान आया हुआ है, अभी भी लोगों को घरों पे तूटे उपड़े हैं, हर जहां पे जाना चाहूंगा, पुर्वान चल अपना गोरखपूर, अपना उत्तरपरदेश, हर जहां जाना चाहूंगा, पूरा भरत में टीम बनाके हम इस बार एक बड़े लेविल पे कैम करेंगे, और इसमें आप सब का बहुत सहयोग चाहिए, मैंग वर्मा साहब, आप कुछ लोगों से बाते कर लेता हूं, मैंग वर्मा साहब सही कह रहे हैं, दाड़ी काल काट दूँगा, बच्चों का इंतिजार कर रहा हूं, बच्चे आजाएं एक बार उनसे मिलनूं, उसके बाद मेरी गोटी वापस आजाएगी, अबनीश चाहरा साहब, जी हाँ, बहुत मारा, बहुत मारा, फिजिकली और मेंटली बहुत टार्चर किया, फिजिकल मेंटली टार्चर होता है, वो इस तरह से होता है क हो जाता है, इन आठ माईनों में देखिए किस तरह से जुरियां आ गई हैं, किस तरह से काले पड़ गया हूं, किस तरह से जो हैं, दस साल बुड़ा कर दिया है, जुबेर, पीके साहब, बोलना जरूरी है, बोल, बोलेंगे नहीं तो, कहते हैं कि बोलेंगे नहीं तो, किस को तो बोलना पड़ेगा जैदु साब आपने वहां से बैठके हां इंडिया से बाहर बाहर गल्फ कंट्रीज में यूएस से यूके से केनेडा से स्विजलेंड से बहुत से खत मेरे पास आया करते थे वहां पे जेल में उन सब को बहुत-बहुत शुक्रिया है सत्या सिर्खा यूजया से मैं बाहर आया हूं कुछ लोगों ने सरकारी एजेंशियों को जिस तरह से अपने कबजे में करके लोगों को प्रतारीत करते हैं वो सही नहीं है अर्टोक्रेटिक है तो डेमोक्रेटिक कंट्री है तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आ आपको Freedom of Speech आक आर्टिकल 21 म समझ गये तो बोलना जरूरी पड़ेगा हम नहीं बोलेंगे कुर्बानी देनी होगी किसी ना किसी को पुर्बाई देनी होगी तुर्थ मस मस शुरों कुमार साब यस थैंक यू शाइना मुजर्बिया दानशु कुमार हाँ कुछ दिन एक्सरसाइज करूंगा और हेल्थ बनाऊंगा क्योंकि जिन्दा रहना है आप लोगों के बीच रहना है और काम करते रहना है तो हेल्थ पे भी ध्यान दूंगा डेरिक कुजर्ब थैंक यू या जरूर मैं करूंगा थैंक यू शाइज शुबान जमाल सावाब मुहमत कलापटी फ्रम दुबई आल्दबेस थैंक यू मैंने कहा ना गल्फ कंट्री से बहुत कार आया बहुत मिला है केरल के लोगों ने बहुत सयोग किया हुआ है पुरा सावट ने पुरा नौर्ट ने पुरा सेंटरल ने बिहार के लोगों ने जिस तरह से आंदोलन चलाया पस्चिम बंगाल में जिस तरह से आंदोलन चला आसम में जिस तरह से आंदोलन चला अभी हमारे कई भाई अभी बहुत जेल में हैं उनके लिए हमें आवाल उठानी पड़ेगी मैं बच्चों के साथ नहीं हूँ चुकि कर रात में पुलिस की घेराबंदी हो रही थी और कुछ और बाते हो रही थी इसको हम डिसकस नहीं कर सकते हैं तो इस वज़ा से अभी अभी बच्चे मेरे पास पहुंचे नहीं हैं, मैं अभी अपने बच्चों को देख नहीं पाया हूँ, आखें तरस रही हैं, गले मिलना चाहता हूँ अपने बच्चों के साथ, अपनी मा की गोद में लेट के रोना चाहता हूँ, रोना चाहता हूँ सीरिसली रोना चाहता हूँ तब जिस तरह से जिन्दगी कर दी है अपने ही बच्चों को से दूर कर दिया है एक बार उनसे मिलना चाहता हूँ एक बार मा की गोद में लेट के सोना चाहता हूँ सुगून की नींद सोना चाहता हूँ यार पुझता है जिल में क्या होता था आर दो गंटे पे पैरा लगता था हाँ साहब भी 146 कैदी नसर नमहें नहीं सकुसल है चे बजे सुबा पांच बजे सुबा लाइन लगाओ परेड लगाओ आठ महें ने तो मैंने अभी चार पंजे के लेटर में सायद लिखिया आप लोगों सायद मिलना होगा चन्द मित्रा साहब थैंक यू मुदसी साहब बुश्रा दीपक जादाओ अमजद पंडी जी तयव खान रोहित शुवम जय परकास चाचा बिजेश बिजेश सिंग की बड़ी आदाई जो गुरकपूर में थे योगेश सिंग जी सब आप लोग का सब लोग का बहुत बहुत धन्यवाद है कुछ और पुछना चाहेंगे कि फिर मिलेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का आजम गाहां आपको भी फूल गुलाब का फूल आप एक बात लास्ट में बस यही कहां चाहूंगा कि आप सबकी वजा से ही आप सबकी मेरी फैमिली तो दोड़ी ही मेरी माँ बुड़ी माँ लोवर कोट से लेके मदवाली गड़ कोट से लेके अलाहाबाद कोट और फिर दिल्ली इस कुरोना वायरिस के टाइम में 65 साल की उमर में भूम रही थी एक वकील के पास से दुक्र ही आप सबका ही बहुत-बहुत योगदान है आप सबके विदा शायद जो ट्विटर में मैंने सुना बारा लाख लोग एक बात हो गये हैं ट्विटर अकाउंट मेरा बैन किया हुआ है डाक्टर डी आर के फ डवली एल खान करके है इसको बैन किया हुआ उसके लिए आवा जस्टिस प्रिवेल यस अमित सोहल साब मुंम्मद गयूर कहिशी दिनेश कुमार यादो जी कुछ दिन अपने परिवार के साथ रहेगा मेरिया से दूर रहूंगा जी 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 जरूर जरूर राकेश चौदी साथ थैंक यू आदिल थैंक यू आप सबका बहुत-ब और कुछ दिनों में ही आपके सामने नए जोश में नए जोश के साथ फिर से सामने आऊँगा आपके साथ जी मैथ्यू साथ मिर्दूला मिर्दूला हाओ आर यू उबैद सनोज कुमार जी तैंक यू डाटक किर्थी सिना मुदसिर खायमत साथ जी जाजिब इतने सारे गुलाब मत भेजिए भाई बस बस नए अमिद्दिन साब जैसे आप कह रहे हैं कि वैसे ही आप लोगों का साथ चाहिए होगा हम लोगों को जो में बिसिक एशू है रोटी कपड़ा मकान और स्वास्त और नोकरी और सिक्षा की बात करनी है उस पर ही हम लोगों को काम करना है कि हर गरीब को 138 करोड भ गुसा जा रहा है देश के अंदर इस तरह से नहीं हमारे सैनिक पाकिस्तान के सरवदों पर मारे जा रहे हैं रोज उस तरह से नहीं सब को मोटोर जवाब देना है कि प्रिह बार मैंने जो हयगा है निक के का एक हासपिट वांसो बेट का इनके फ्लाइट इस चले का करने वाला था वस वक् agents का दो ख्ली करान मिशा झ wired मिसन इसमाहाइल पांडिशन के उससार उससे फिर से कोशिश करूंगा स्टार्ट करूंग और जहां पेSmira यादो लश्का साहब फिर से स्टार्ट करूँगा और कोशिश करूँगा कि जमीन जल से जल ले लूँ और हर घरीब का वहाँ पे फ्री इलाज हो जैसे ही जैसे बड़े-बड़े हास्पिटल में नोड़ा में और गुर्गाउं में और दिली में और एम्दाबाद और कोलकत इंशालला जी आप सबका सही होगा इसकी जरूरत होगी जै हिन जै भारत जै मुल्निवासी जै भीम बंदे मात्रम जैसमाजवाद